हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो गाइस, आज हम लोग बात करने वाले हैं अमेज़न में मिलने वाले Great Indian Festival में कुछ मोबाइल फ़ोन्स के बारे में, जो कि आप लोग सौ रुपये से लेके पचास हज़ार रुपये तक ख़रीद सकते हैं। हमने दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिनमें, जिसमें हमने आपको गेमिंग लैपटॉप्स के बारे में बताया था। आज हम लोग देखेंगे कौन से मोबाइल्स आप लोग ख़रीद सकते हैं। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले सौ तो नहीं पर हज़ार रुपये के फ़ोन पर। कौन है वो फ़ोन? और वो एक स्मार्टफ़ोन तो नहीं है, पर स्मार्टफ़ोन के लायक कुछ काम कर सकते हैं। तो हमारा जो पहला फ़ोन है वो है JioBharat K1. इस फ़ोन को हम लोग देख लेते हैं, चेकआउट करते हैं और इसके क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं वो भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे आप लोग देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से फीचर्स आपको दिख रहे हैं। इसमें आपको Jio cinema, F M radio, Jio Saavn, camera, 23 languages का सपोर्ट, साथ ही में इसमें आपको जियो पे का सपोर्ट भी मिलता है। जियो पे से आप लोग क्या कुछ कर सकते हैं वो मैं आप लोगों को अभी बताता हूँ। इसमें आपको एक एलईडी टॉर्च भी मिल जाता है और ब्लैक एंड ग्रे कलर है। पर एक चीज़ जो इस फ़ोन में थोड़ा सा दिक्कत दे सकते हैं वो है कि आपको इसमें जियो का सिम ही यूज़ करना है, जियो के अलावा कोई और सिम सपोर्ट नहीं करेगा। ये एक फोर जी फ़ोन है। तो देख लेते हैं चलिए कि इसमें आपको कौन-कौन से फीचर्स मिल जाएंगे। तो 0.3 मेगापिक्सल का इसमें आपको कैमरा मिलेगा। जियो पे जो है उसमें आप लोग इस मोबाइल से, इस मोबाइल के कैमरा से स्कैन करके आप यूपीआई पेमेंट्स कर सकते हैं। तो एक कीपैड फ़ोन से स्क्रीन टच पे, इस एक कीपैड फ़ोन से यूपीआई पेमेंट का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो अभी के टाइम में ये फ़ोन हम लोग देखें अगर, तो ये फ़ोन आपको 999 यानी हज़ार रुपये में मिल रहा है। तीन कलर से, इनमें से कोई भी कलर आप लोग चॉइस कर सकते हैं। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट फ़ोन के। तो नेक्स्ट बेस्ट फ़ोन आने वाला है Samsung Galaxy M04। क्यों ये बेस्ट होने वाला है ये मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। ये फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी storage है, साथ ही में फोर वन ट्वेंटी एट भी इसमें आपको मिल जाएगा। तो इस फ़ोन का प्राइस होने वाला है six thousand four hundred ninety nine rupees. ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा प्राइस में लॉन्च हुआ था, पर अभी के टाइम में अगर आपको एक एंट्री लेवल फ़ोन के अंदर कुछ परचेज़ करना है तो इसको आप लोग कंसीडर कर सकते हैं। इसमें आपको थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी का सपोर्ट भी है। देखते हैं कुछ और फीचर्स, कौन सा प्रोसेसर इसमें आपको मिल जाता है। तो इसमें कुछ वो डायनेमिक रैम वाला फीचर भी है जिसमें आठ जी बी तक जा सकते हैं, पर उसको आप लोग कंसिडर ज़्यादा मत कीजिए, ये उतना कुछ खास नहीं होगा। Sixty four mega sixty four G B का स्टोरेज है, इस, इसको आप चाहे तो चिप के सहायता से इसको वन टी बी तक इंक्रीज़ कर सकते हैं। MediaTek P thirty five processor, sixteen point five five inches का H D plus display, thirteen megapixels का कैमरा, एंड्रॉयड ट्वेल्व जो अभी थर्टीन हो गया आएगा, दो ओ एस अपग्रेड्स आपको मिल जाएंगे और पाँच हज़ार एम एच का बैटरी इसमें आपको मिलता ही है।
तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि दो कैमरास हैं, तो दो कैमरे में एक थर्टीन मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का एक दूसरा कैमरा है। तो वो दो मेगापिक्सल को आप लोग कंसिडर मत कीजिए, वो उतना काम का नहीं होता है। एलसीडी स्क्रीन मिलेगा, seven twenty by sixteen hundred pixels का रेजोल्यूशन है और वन ईयर का आपको इसमें वारंटी मिल जाएगा। ये एक फोर जी फ़ोन है, फाइव जी फ़ोन नहीं है, तो इस रेट के अंदर फाइव जी मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। पर अगर आपको एंट्री लेवल एक सैमसंग का फ़ोन चाहिए जो आसान चलाने में हो और ब्लोटवेयर्स ना हो, तो इसको आप लोग कंसिडर कर सकते हैं। चलते हैं हमारे नेक्स्ट फ़ोन की तरफ से आने वाला Lava Blaze five G phone.
लावा के तरफ़ तरफ़।
क्यों ये फ़ोन मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ, पहले इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं। तो इसका हम लोग फोर जी बी वेरिएंट नहीं चॉइस करेंगे, सिक्स जी बी वेरिएंट चॉइस करेंगे। तो ये सिक्स जी बी रैम वाला फ़ोन है, साथ ही में इसमें आपको U F S two point two का one hundred twenty eight G B इसका स्टोरेज मिलता है। फाइव जी फ़ोन है, फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का कैमरा है, एक्सपेंडेबल इलेवन जी बी तक रैम है, इसको आप लोग उतना कंसिडर मत कीजिए। चार्जर मिलता है बॉक्स में। और सबसे जो मेन बात है इसमें कि क्लीन एंड्रॉयड, तो ब्लोटवेयर्स नहीं मिलने वाले हैं आपको। इसको कुछ अवार्ड्स भी मिले हैं जो कि आप लोग देख सकते हो। हमारा ज़्यादा फ़ायदा का नहीं है, हमारे फ़ायदा का जो चीज़ है वो है ये प्रीमियम ग्लास पैक डिज़ाइन। तो पीछे का जो डिज़ाइन है ये ग्लास का बना हुआ है, एप्पल जैसा। एप्पल में जैसे ग्लास बैक होता है तो वो एक काम का चीज़ है, मतलब सॉलिड दिखता है। पाँच हज़ार एम एच का आपको बैटरी मिल जाएगा और MediaTek Dimensity seven hundred processor, तो प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा है। आपके डेली डे टू डे जो भी टास्क होंगे वो आराम से कर देगा ये फ़ोन। फिफ्टी मेगापिक्सल का A I triple rear camera मिल जाता है। टू के तक वीडियो आप लोग रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट भी है। फ्रंट में आपको एट मेगापिक्सल्स का एक कैमरा मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आठ फाइव जी बैंड्स आपको मिलेंगे। साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक का भी सपोर्ट है। थर्टीन एंड्रॉयड थर्टीन आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और बाकी अगर देखें ये नाइन्टी हर्ट्ज़ का I P S panel है, तो एच डी प्लस डिस्प्ले है, पर नाइन्टी हर्ट्ज़ का I P S panel है। साथ ही में वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट भी मिल जाता है, मतलब आप फुल एच डी क्वालिटी में भी वीडियोस देख सकते हैं। इसमें आप यूट्यूब को बैकग्राउंड में भी यूज़ कर सकते हैं, जिसके लिए हम लोग कुछ ऐप्स यूज़ करते हैं, तो इसमें ऐप्स यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है, बैकग्राउंड में भी यूट्यूब स्ट्रीम हो जाएगा बहुत ही तेज़ी से और अच्छे से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका प्राइस दिखा रहा है ten thousand nine hundred ninety nine rupees. पर यहाँ पे अगर गौर करें हम लोग तो इसमें आपको ढाई सौ रुपये का एक कूपन मिल जाएगा और एस बी I के क्रेडिट कार्ड से अगर आप लोग ख़रीदते हैं कहीं से मैनेज करके या फिर अपने पास हो, तो ये फ़ोन आपको दस हज़ार के अंदर ही अंदर मिल जाएगा। तो ये है आज का डील और इसको आप लोग बिल्कुल चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा फ़ोन है। चलते हैं हमारा नेक्स्ट फ़ोन भी लावा की तरफ से आता है।
ये के तरफ़।
तो इस फ़ोन का नाम है Lava Blaze Pro five G.
ये एट जी बी रैम से शुरू होता है और one twenty eight G B इसका इसमें स्टोरेज मिल जाता है। फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का A I camera, one twenty hertz full H D plus display, तो उससे अपग्रेड है। थर्टी थ्री वाट्स का इसमें आपको फास्ट चार्जर भी मिल जाएगा। फीचर्स की तरफ अगर हम नज़र देते हैं तो पीछे आप लोग देख सकते हैं एक बहुत ही फिनि-, अच्छा फिनिश वाला डिज़ाइन मिलता है आपको। फीचर्स की बात करें तो एट जी बी का रैम है, टू के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट भी है, थर्टी थ्री वाट्स का fast charger, MediaTek Dimensity sixty twenty processor, बहुत बड़ा अपग्रेड है डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड से, फिफ्टी मेगापिक्सल्स का कैमरा, वन ट्वेंटी हर्ट्स का full H D plus punch hole display, side fingerprint sensor, type C charging, five thousand M H का बैटरी और Android thirteen O S with anonymous auto call recording. इसका मतलब क्या है कि जब आप कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे कि दूसरे लोग को पता नहीं चलेगा कि आपने यहाँ से कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया। जैसे गूगल का डायलर में जब हम लोग करते हैं तो दूसरे तरफ साउंड जाता है कि कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुआ है, तो वैसा नहीं होगा। सैमसंग जैसे ये फीचर है। आठ मेगापिक्सल्स का इसमें भी आपको सेल्फी कैमरा मिल जाता है और डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है। इसका प्राइस आपको मिलने वाला है तेरह हज़ार रुपये में। अभी ऑफ़र प्राइस यही है, इसमें कुछ कार्ड लगाने का ज़रूरत नहीं है, यही अवेलेबल प्राइस यही है। चलते हैं नेक्स्ट फ़ोन की तरफ। तो वो फ़ोन होने वाला है Samsung Galaxy M fourteen five G. इस फ़ोन को मैंने ख़रीदा था पंद्रह हज़ार रुपये दे के, six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट। चलिए देखते हैं कि अभी ये कौन से प्राइस में मिल जाता है। इसके अगर कुछ फीचर्स के ऊपर नज़र मारते हैं तो एम फोर्टीन फाइव जी है, ये six G B one twenty eight G B variant है, फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का ट्रिपल कैमरा मिल जाता है, साथ ही में six hundred six thousand M H का बैटरी, दो ओ एस अपग्रेड्स आपको मिलेंगे और चार सिक्योरिटी अपग्रेड्स आपको मिलेंगे इसमें। ये सैमसंग का एक फ़ीचर है कि सैमसंग अपडेट्स अच्छे से देते हैं उनके जो नए फ़ोन है उनमें। तो इसमें फाइव नैनोमीटर्स का प्रोसेसर मिलता है, तो प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है। गोरिल्ला ग्लास फाइव का इसमें आपको प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का full H D plus display है। थर्टीन फाइव जी बैंड्स, तो फाइव जी बैंड्स में अपग्रेड है लावा से। दो जेन ओ एस आपको अपग्रेड्स मिलेंगे। नॉक्स सिक्योरिटी का फीचर इसमें आपको मिल जाता है और वॉइस फोकस का सपोर्ट भी इसमें आपको मिलता है। वॉइस फोकस में क्या होता है कि जब आप इसको ऑन करते हैं तो आसपास के जो बैकग्राउंड नॉइसेज हैं वो रिसीवर को, मतलब जो आपसे बात कर रहे हैं उनको सुनाई नहीं देता है। देखते हैं इसके कुछ और प्रोसेसिंग फीचर्स और क्या-क्या आपको मिल जाता है इसमें। प्रोसेसर कौन सा मिलता है, क्या मिलता है। इसमें आपको एक्सिनॉस थर्टीन थर्टी मिलता है जो डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड से ज़्यादा पावरफुल है। Fifty megapixel, two megapixel plus two megapixel का सपोर्ट मतलब कैमरा है। थर्टीन मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा, एलसीडी स्क्रीन है फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ।
साथ ही में यहाँ पे कुछ और चीज़ें हम लोग देख लेंगे कि हमारे यूज़ का क्या है। इसमें आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा है। 120 हर्ट्ज़ होता तो ज़्यादा अच्छा होता, पर 90 हर्ट्ज़ भी काफ़ी सही है। फाइव जी इसमें आपको मिल जाएगा। 206 ग्राम्स का वेट है, क्योंकि इसमें 6000 एम एच का बैटरी मिलता है तो वेट थोड़ा सा हेवियर साइड में है, पर आपको उतना फील नहीं होने वाला। चलिए अभी देखते हैं ये फ़ोन आपको अभी के टाइम में कौन से प्राइस में मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे दिखा रहा है ट्वेल्व नाइन नाइन्टी, पर प्राइस इतना नहीं होने वाला। प्राइस आपको यहाँ पे मिलने वाला है eleven thousand two hundred forty rupees, क्योंकि एस बी आई का क्रेडिट कार्ड के ऊपर इसमें अभी सेवनटीन फिफ्टी रुपीज़ का ऑफ चल रहा है, तो इफेक्टिव प्राइस हो रहा है eleven thousand two hundred forty rupees. हमने ख़रीदा था पंद्रह हज़ार रुपये में, मतलब करीब करीब चार हज़ार का डिस्काउंट अभी चल रहा है। तीन कलर है, इसमें आप कोई भी चॉइस कर सकते हैं। चलते हैं हमारे नेक्स्ट फ़ोन की तरफ। खरीद सकते हैं इस फ़ोन को। M thirty four latest launch है, कुछ ही महीने पहले लॉन्च हुआ है। तो इसके क्या क्या फीचर्स हैं, इसमें भी आपको six one twenty eight G B का वेरिएंट है ये, मतलब छः G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज। आप चाहे तो इसमें आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट भी चूज़ कर सकते हैं। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का सुपर एमोलेड डिस्प्ले, वो full H D plus display था, नाइन्टी हर्ट्ज़ वाला स्क्रीन था, पर ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का सुपर एमोलेड डिस्प्ले, वो एक एल सी डी डिस्प्ले था। फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का triple no shake camera. No shake camera का मतलब क्या है? नो शेक कैमरा मतलब इसमें आपको ओ I S का सपोर्ट मिल जाता है। इस कैमरा में एक छोटा सा गिम्बल फिट किया गया है जो कि वाइब्रेशंस को कंट्रोल करता है और वीडियो को स्टेबलाइज करता है। छः हज़ार एम एच का बैटरी, चार ओ एस अपग्रेड और पाँच साल का सिक्योरिटी अपडेट आपको मिल जाएगा। सैमसंग के फ़ोन में अभी जो दिक्कत आ रहा है कि ये लोग चार्जर नहीं दे रहे हैं, तो आपको चार्जर अलग से ख़रीदना पड़ेगा। ये कुछ फीचर्स हैं। Corning Gorilla glass, Corning Gorilla glass तो नहीं, गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोडक्शन इसमें आपको मिल जाएगा और फाइव नैनोमीटर्स का प्रोसेसर है। बाकी वॉइस फोकस है और नॉक्स का सिक्योरिटी भी है। सैमसंग वॉलेट का सपोर्ट भी इसमें आपको मिल जाता है। चलिए देखते हैं और क्या फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो इसमें आपको 50 megapixels, 8 megapixel and 2 megapixel का इसमें आपको सपोर्ट मिल जाएगा। फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल्स का है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का ही प्रोडक्शन है, तो मैं सही था, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन है। और बाकी ये तो फ़ोन फाइव जी है, तो इसको आप लोग बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। प्रोसेसिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगा, प्रोसेसर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। देख लेते हैं कि कौन सा प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है, पर काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर यूज़ किया गया है।
इसका प्राइस देख लेते हैं कि अभी ऑफ़र के टाइम में ये कितने प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो six G B one twenty eight G B variant ये आपको मिलेगा fourteen thousand two hundred forty nine rupees, क्योंकि S B I credit card के ऊपर सेवनटीन फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट है। देखते हैं कि इसका अगर आप लोग eight G B variant choice करते हैं तो जो मेरे जैसे हैं कंटेंट क्रिएटर्स उनको थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस का ज़रूरत पड़ता है। तो eight one twenty eight G B का अगर आप लोग देखते हैं तो ये आपको sixteen two forty nine rupees में मिल जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट फ़ोन की तरफ, जो कि आप लोग देख सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। तो वो फ़ोन होने वाला है ऑनर की तरफ से आने वाला Honor 90। बहुत ही लेटेस्ट लॉन्च फ़ोन है, कुछ ही दिनों पहले लॉन्च हुआ है। ये शुरू होता है eight G B plus two fifty six G B variant से, मतलब eight G B RAM, two fifty six G B storage, two hundred mega pixels का इसमें आपको मेन कैमरा मिलेगा और फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिलेगा। Quad curved L E D AMOLED screen मिलेगा और इसमें आपको चार्जर नहीं मिलेगा, तो चार्जर अलग से ख़रीदना है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। प्राइस के ऊपर हम लोग देखेंगे कि इसमें मतलब प्राइस में तो बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है जिस प्राइस में लॉन्च हुआ था। स्नैपड्रैगन जेन वन प्रोसेसर इसमें आपको मिल जाता है, risk free dimming display, magic O S seven point one इसमें है। और अगर देखें तो फाइव थाउजेंड एम एच का इसमें आपको बैटरी मिल जाता है। ट्वेल्व मेगा पिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड कैमरा में मिलता है, पर कोशिश कीजिए कि मेन कैमरा यूज़ करना, क्योंकि 200 मेगा पिक्सल का जब आप लोग खरीद रहे हैं तो उसे यूज़ करने का सेंस ज़्यादा बनता है। तो कुछ और फीचर्स अगर हम लोग देख लें यहाँ पे कि और क्या इसमें आपको मिल जाता है। फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा तो है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का quad curved floating AMOLED display इसमें आपको मिल जाता है। Qualcomm Snapdragon Snap seven gen one accelerated edition processor five G processor इसमें आपको मिलता है और ऑनर का magic O S seven point one मिलता है। ये एंड्रॉयड थर्टीन के ऊपर बेस्ड एक प्रोसेसर है, एंड्रॉयड थर्टीन के ऊपर बेस्ड एक ओ एस है। तो इसका अगर प्राइस देखें तो thirty thousand nine hundred ninety rupees दिखा रहा है, पर एस बी आई के क्रेडिट कार्ड के ऊपर five thousand two hundred fifty rupees का ऑफ है, मतलब इफेक्टिव प्राइस इसका होने वाला है twenty five thousand seven hundred forty nine rupees. तो जिनको भी पच्चीस हज़ार के बजट में फ़ोन लेना है तो वो इस, इसको कंसिडर कर सकते हैं। ऑनर बहुत दिनों बाद इंडियन मार्केट में कम बैक किया है तो फ़ोन वाकई में अच्छा होने वाला है। देखते हैं कुछ और फ़ोन्स जो कि आप लोग ख़रीद सकते हैं जो अच्छे होने वाले हैं, क्योंकि अगर फ़ोन अच्छा नहीं है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट नहीं करूंगा। बहुत सारे ब्रांड्स को मैं स्किप कर रहा हूं इस वीडियो में, जिनमें प्रोसेसर तो काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिलते हैं, पर बाद में जाके ये दिक्कत दे सकते हैं। आपको एक चीज़ मैं बताता हुआ चलूँ कि ऑनर मैंने आपको लावा के जितने भी फ़ोन्स दिखाए हैं उन सभी में आपको U F S two point two storage मिलता है, तो स्टोरेज का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है।
अगर लावा की तरफ से ये एक और फ़ोन देखें तो ये ट्वेंटी टू थाउजेंड के प्राइस में लॉन्च हुआ था, Lava Agni two five G। इसमें भी आपको eight G B RAM, two fifty six G B storage, India का पहला डायमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी प्रोसेसर इसमें आपको मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले, तेरह फाइव जी बैंड्स मिलेंगे और सिक्सटी सिक्स वाट्स का सुपर फास्ट चार्जिंग आपको मिलता है क्लीन एंड्रॉयड एक्सपीरियंस के साथ। तो फीचर्स तो काफ़ी अच्छे हैं, full H D plus display में मिल जाता है इसमें आपको, फिफ्टी मेगा पिक्सल्स का quad camera support, in display fingerprint, तो ये अपग्रेड है साइड फिंगरप्रिंट से डायरेक्ट इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। और देखते हैं एन टू टू स्कोर यहाँ पे आप लोग दिखा रहा है कि फाइव लाख नाइनटीन थाउजेंड, तो इसको आप लोग कंसिडर ना कीजिए क्योंकि इसको हम लोग चाहे तो मैनिपुलेट कर सकते हैं। वन ईयर का फ्री रिप्लेसमेंट एट होम, ये लावा की तरफ से आने वाला बहुत ही खास टाइप का वारंटी है, जहाँ पे अगर आपके फ़ोन में कुछ दिक्कत होता है तो ये लोग आपके घर आके इसको रिप्लेस करेंगे या फिर जो भी प्रॉब्लम है उसको सुधारेंगे। काफ़ी अच्छा है। चलिए देखते हैं कि कुछ और फीचर्स इसमें आपको क्या कुछ दिखा रहा है। तो 2.6 गीगाहर्ट्ज़ वाला यह प्रोसेसर है, सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड। ताइवान के टी एस एम सी में ये प्रोसेसर मैन्युफैक्चर होता है। एट जी बी इसका RAM, two fifty six G B इसका storage, dual five G SIM आप लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए अग्निमित्र, ये जो प्रोसेसर है, ये जो फीचर्स है, मतलब लावा का रिप्लेसमेंट फीचर इसमें आप लोग देखें तो आपको एक सर्विस मैनेजर दिया जाएगा, फ्री पिकअप एंड ड्रॉप होगा और रिस्पॉन्स भी इंस्टेंट होगा। तो कुछ दिक्कत होता है आप लोग जब कंप्लेन करेंगे तो तुरंत तुरंत जवाब आएगा। और इसमें एंड्रॉयड फोर्टीन और फिफ्टीन का अपग्रेड भी मिलेगा। तो लावा ने मतलब एक शपथ लिया है कि हम लोग वारे मतलब ओ एस अपग्रेड्स देंगे, क्योंकि इंडियन ब्रांड्स वो करते नहीं है, फ़ोन लॉन्च कर दिया फिर आफ्टर सेल सपोर्ट नहीं होता है। पर लावा की तरफ से ये बहुत ही अच्छा जेस्चर है और साथ ही में तीन साल का इसमें आपको सिक्योरिटी अपग्रेड्स भी मिलेंगे। कुछ और फीचर्स देख लेते हैं इसमें आपको और क्या मिल जाता है। क्लीन एंड्रॉयड का फीचर तो है, तो लावा बहुत ही अच्छा चीज़ फॉलो कर रहा है कि क्लीन एंड्रॉयड आपको दे रहा है। थर्टीन फाइव जी बैंड्स इसमें आपको मिल जाएंगे। प्राइस की बात करें अभी के टाइम में तो प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड है, पर एस बी आई के क्रेडिट कार्ड के तरफ से फिफ्टीन हंड्रेड का ऑफ है, तो इफेक्टिव प्राइस है साढ़े अट्ठारह हज़ार रुपये। ये सभी जो फ़ोन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ ये सभी के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग चाहे तो वहाँ से ख़रीद सकते हैं। और वहाँ से अगर ख़रीदेंगे तो हमको थोड़ा सा मतलब प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि वो लिंक्स एफिलिएट लिंक्स होते हैं अमेज़ोन के। जिनको भी फोल्डिंग फ़ोन्स में इंटरेस्ट है तो फोल्डिंग फ़ोन्स जो लोग ख़रीदना चाहते हैं तो उनके लिए बता दूँ, मोटोरोला की तरफ से आने वाला ये फोल्ड फ़ोन आपको मिल जाता है।
Motorola RAZR 40, ये फोल्ड तो नहीं कह सकते, इसको फ्लिप फ़ोन कहेंगे। तो मैं सैमसंग के बजाय इसको रिकमेंड करने का मेरा सबसे ज़्यादा जो मोटिव है वो है कि इसके फीचर्स, आठ जी बी का RAM, two fifty six G B का स्टोरेज, थ्री पॉइंट सिक्स इंचेस का external AMOLED display, six point nine inches का एमोलेड वन सिक्सटी फाइव हर्ट्स वाला डिस्प्ले, आपको मेन डिस्प्ले जो है ये वन सिक्सटी फाइव हर्ट्स का मिलता है। थर्टी टू मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिल जाता है, थर्टी वाट्स का चार्जिंग मिलता है, एंड्रॉयड थर्टीन का सपोर्ट भी इसमें आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग देखें तो थ्री पॉइंट सिक्स इंचेस का ये पी ओलेड डिस्प्ले मिलेगा वन फोर्टी फोर हर्ट्स के साथ। Snapdragon eight plus gen one processor इसमें आपको मिल जाता है, वन सिक्सटी फाइव हर्ट्स का रिफ्रेश रेट और पीक ब्राइटनेस फोर्टीन हंड्रेड निट्स तक जाता है। और फ्लिप फ्लेक्स तो आप लोग कर सकते हैं, फ्लेक्स सॉरी फ्लिप कर सकते हैं, फ्लेक्स भी कर सकते हैं चाहे तो। मोटो का इलीट केयर, ये एक फीचर है जहाँ पे आपको सर्विस मिलेगा, फ्री पिकअप ड्रॉप फीचर। तो लावा जैसे ही कुछ अच्छा फीचर दिया गया है, काफ़ी अच्छा है। इसमें व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, आप लोग चाहे तो इसमें यहाँ पे कॉल कर सकते हैं और पूछ सकते हैं अगर आपके फ़ोन में कुछ दिक्कत आ गया हो तो। फीचर्स देखते हैं कौन कौन से फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं। तो फिंगरप्रिंट सेंसर तो इसमें आपको मिल जाता है, बहुत सारे सेंसर्स दिए गए हैं, proximity plus light sensor, ambient light sensor, accelerometer, gyroscope, e compass, hall sensor, dual stereo speakers मिलेंगे डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ। साथ ही में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन मिलेगा, I P fifty two water repellent design, water resistant ये फ़ोन नहीं है। थर्टी एट हंड्रेड एम एच का बैटरी मिल जाता है। फ्रंट जो कैमरा है वो ट्वेल्व मेगापिक्सल का है, फ्रंट कैमरा थर्टी टू मेगापिक्सल्स का है। और यहाँ पे और क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो यही कुछ फीचर्स थे। आगे आपको फ्लिप का L P D D R five X का रैम इसमें आपको मिलता है। ये है कुछ काम की चीज़, क्योंकि रैम बहुत ही अपग्रेडेड वर्जन वाला रैम है। एल एट जी बी का रैम तो मिलता है, या साथ ही में ये L P D D R five का रैम है। और जो two fifty six G B इसका जो स्टोरेज है वो U F S three point one storage है। थ्री पॉइंट वन मतलब काफ़ी फास्ट होगा, जैसे हम लोग एन वी एम ई कहते हैं, तो U F S three point one कुछ उस टाइप का है। तो इसका प्राइस जनरली होता है एटी थाउजेंड रुपीज़, पर एस बी आई का क्रेडिट कार्ड यूज़ करके इसमें आपको seven thousand two hundred fifty rupees का ऑफ मिलेगा, जिससे इसका इफेक्टिव प्राइस आ जाएगा seventy two thousand seven hundred fifty rupees. तो अगर आपको फ्लेक्स करने वाला ये फ्लिप फ़ोन चाहिए तो आप लोग seventy two thousand two hundred fifty rupees payment करके इस फ़ोन को चेकआउट कर सकते हैं। चलते हैं फ्लिप फ़ोन की तरफ कि अगर हमको फ्लिप वाला फ़ोन चाहिए तो कौन सा फ़ोन हमें लेना चाहिए।
तो इसमें भी मैं सैमसंग को रिकमेंड नहीं करने वाला, उसकी जगह किसी और फ़ोन को मैं रिकमेंड करूँगा। आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि कौन सा फ़ोन वो होने वाला है। तो हम लोग जिस फ़ोन को ढूंढ रहे हैं वो है टेक्नो फैंटम फाइव फोल्ड। क्यों मैंने इस फ़ोन को रिकमेंड किया देखते हैं। ट्वेल्व जी बी इसका रैम, two fifty six G B इसका storage, full size fold, L T P O AMOLED display और फोर नैनोमीटर्स का Dimensity nine thousand plus processor मिलता है। ये कुछ फीचर्स है। Seven point eight five inches का टू के प्लस डिस्प्ले मिलता है, सिक्स पॉइंट फोर टू इंचेस का full H D plus dual L T P O AMOLED display, fifty megapixels plus fifty megapixels plus thirteen megapixels का रेयर कैमरा, मतलब पीछे के दो फिफ्टी मेगापिक्सल्स का कैमरा और थर्टीन मेगापिक्सल्स का एक रेयर कैमरा। फ्रंट कैमरा की बात करें तो thirty two megapixels plus sixteen megapixels का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। फोर नैनोमीटर्स का Dimensity nine thousand plus processor इसमें आपको मिल जाता है। फाइव थाउजेंड एम एच का इसमें आपको बैटरी मिलता है, वो भी फोर्टी फाइव वाट्स के फास्ट चार्जर के साथ। L P D D R five X RAM है जो ट्वेल्व जी बी का है और इसको चाहे तो आप लोग बढ़ा भी सकते हैं। और ये जिस मटेरियल से बना है वो काफ़ी मतलब अच्छे क्वालिटी का है। जो ये लोग कह रहे हैं कि एयरोस्पेस मटेरियल है, मतलब काफ़ी शानदार मटेरियल होने वाला है। इसका प्राइस जनरली होता है seventy eight thousand four hundred ninety rupees, पर अभी के टाइम में एस बी आई के क्रेडिट कार्ड के ऊपर साढ़े सात सौ रुपये का, सिर्फ साढ़े सात सौ रुपये का ऑफ है, जिससे इसका फाइनल प्राइस बनता है seventy seven thousand seven hundred forty nine rupees. देखते हैं इससे भी अगर कुछ अच्छा वाला फ़ोन आपको ख़रीदना हो तो आपको कौन सा फ़ोन चॉइस करना चाहिए। वो होने वाला है सैमसंग का एस ट्वेंटी थ्री। इसके फीचर्स अगर देख ले तो S twenty three five G, eight G B RAM, one twenty eight G B storage, चार कलर ऑप्शन इसमें आपको मिल जाएंगे। इसके और कुछ फीचर्स की बात करें तो देख लेते हैं। इसमें three thousand nine hundred M H का इसमें आपको बैटरी मिलेगा, ट्वेल्व मेगा पिक्सल्स का मेन कैमरा मिलेगा, एमोलेड डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन है, स्नैपड्रैगन का एक अच्छा प्रोसेसर इसमें आपको मिलने वाला है। वेट बहुत ही कम है, one sixty eight grams. Video capture eight K, eight K तक इसमें आप वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। इसकी प्राइस की अगर बात करें तो अभी के टाइम में इसका कौन सा प्राइस चल रहा है वो भी हम लोग देखेंगे। तो इस सीरीज़ का कैमरास काफ़ी अच्छे होते हैं। तो बॉक्स में इसमें आपको एक smartphone, data cable, ejection pin, पर चार्जर नहीं मिलेगा, चार्जर आपको अलग से ख़रीदना है। तो इसका प्राइस होता है seventy four thousand nine hundred ninety nine rupees, पर अभी के टाइम में फाइव थाउजेंड का कूपन मिल रहा है और एस बी आई का क्रेडिट कार्ड के ऊपर नाइन थाउजेंड का डिस्काउंट है। तो फाइनल इफेक्टिव प्राइस यहाँ पे निकल के आता है sixty thousand nine hundred ninety rupees, ninety nine rupees, यानी कि सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ में ये फ़ोन आप लोग ख़रीद सकते हैं। तो अगर आपको एस ट्वेंटी थ्री लेने का मन है तो इस फ़ोन को ज़रूर चेकआउट करें। जो एप्पल फ़ैन बॉयज़ हैं तो एप्पल के लिए भी बहुत ही अच्छा ऑफ़र है। आईफोन थर्टीन हम लोग देखेंगे, आईफोन थर्टीन ही हमारा लास्ट फ़ोन होने वाला है। देखते हैं इसमें कौन सा ऑफ़र चल रहा है अभी। तो ये one twenty eight G B वाला वेरिएंट है, छः कलर्स का ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है। कुछ फीचर्स देख लो तो इसमें आपको फाइव जी का फीचर मिलता है, सिक्स पॉइंट वन इंचेस का डिस्प्ले है, फोर के रेजोल्यूशन का सपोर्ट है, आई ओ एस फोर्टीन मिल जाता है। बाकी एप्पल में और कुछ फीचर्स तो हाँ कुछ फीचर्स यहाँ पे दिख रहे हैं। सुपर रेटिना एक्स डिस्प्ले मिलता है, ए फिफ्टीन का बायोनिक चिप है, सेरामिक सील्ड का प्रोटेक्शन है, एल्यूमिनियम का ये जो हमारा साइड मिलता है वो साइड एल्यूमिनियम से फिनिश्ड है। और एप्पल का कैमरा तो आपको पता ही है, बहुत ही एडवांस टाइप के कैमराज एप्पल एप्पल यूज़ करते हैं। बॉक्स में आपको एक आईफोन और एक सी टू सी केबल मिलेगा, लाइटनिंग केबल मिलेगा क्योंकि ये आईफोन थर्टीन है, आईफोन फोर्टीन में तो करीब टाइप सी आ चुका है अभी। तो इसका प्राइस होने वाला है, चेक करें अगर हम लोग तो इसका प्राइस आ रहा है कुछ कुछ करीब forty eight thousand nine nine nine, यानी कि फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में आपको आईफोन थर्टीन मिल जाएगा, पचास हज़ार के नीचे नीचे। और इसका जो five hundred twelve G B वाला जो वेरिएंट है ये अगर देखते हैं तो इसमें ये कितने में मिल रहा है, तो ये seven sixty nine thousand five hundred rupees में इसमें आपको मिल जाएगा five hundred twelve G B. तो अगर शौक के लिए लेना है तो one twenty eight G B लीजिए, पचास हज़ार के अंदर अंदर आ जाएगा। तो ये थे कुछ फ़ोन्स जो कि आप लोग देख सकते हैं, अगर आपको ख़रीदना हो तो ख़रीद भी सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्राइसिंग है और ऑफ़र्स भी काफ़ी तगड़े हैं। तो मैंने सभी बजट्स को यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया है, तो एक बजट से आप लोग दूसरे बजट को चेकआउट कर सकते हैं। हज़ार रुपये से करीब करीब एटी थाउजेंड के आसपास हम गए हैं। तो इनमें से कोई भी फ़ोन आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। सभी के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग चाहे तो इनको बाई कर सकते हैं। अगर बाई करते हैं तो यहाँ पे हमें एक अच्छा खासा एक प्रॉफिट हो जाता है। एक फ़ोन जो मैं भूल गया था वो था सैमसंग का गैलेक्सी ए ट्वेंटी थ्री। ए सीरीज़ का ये फ़ोन है, हमेशा बीस हज़ार से ज़्यादा प्राइसिंग इसका होता है, पर अभी के टाइम में ये बीस हज़ार से नीचे आ चुका है। फ़ोन थोड़ा सा पुराना है पर फीचर्स काफ़ी तगड़े हैं। फीचर्स देख लेते हैं, फिर आपको इसका प्राइसिंग बताऊंगा।
इसमें 120 ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले तो आपको मिल जाता है, स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर इसमें आपको मिलता है, नो शेक कैमरा जो एम थर्टी फोर में था वही टेक्नोलॉजी इसी से लेके वहाँ पे डाला गया है। सैमसंग का नॉक्स सिक्योरिटी इसमें आपको मिल जाता है। देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ मिलेगा। एक मोबाइल मिलेगा, डाइफ टाइप डेटा केबल मिलेगा, U S B A to C एक अडाप्टर यानी चार्जर मिलेगा। तो ये सैमसंग है, क्योंकि ये पुराना फ़ोन है इसीलिए इसमें आपको चार्जर मिल जाता है। Six G B one twenty eight G B वाला ये वेरिएंट है, आप चाहे तो एट जी बी वाला भी चॉइस कर सकते हैं। फीचर्स देख लेते हैं इसमें आपको कौन कौन से मिल जाएंगे। Qualcomm Snapdragon six ninety five processor है, six G B RAM, one twenty eight G B इसका स्टोरेज। एंड्रॉयड ट्वेल्व दिखा रहा है पर एंड्रॉयड थर्टीन का अपडेट आपको मिल जाएगा। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का L E D display, one twenty hertz refresh rate के साथ। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिल जाता है। फिफ्टी मेगापिक्सल्स का ओ I S quad camera जिसमें टेन एक्स तक आप लोग डिजिटल जूम कर सकते हैं। थ्री पॉइंट फाइव ईयर्स का इसमें आपको सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। देखते हैं कि इस टाइम में इसका प्राइस कितना चल रहा है। तो हमेशा इसका प्राइस होता है twenty thousand nine hundred ninety nine rupees, पर अभी के टाइम में एक कूपन है जिसमें आपको वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिलता है और साथ ही में एस बी आई के क्रेडिट कार्ड के ऊपर इसमें आपको two thousand two hundred fifty rupees का डिस्काउंट मिलेगा, जिससे इसका इफेक्टिव प्राइस बन जाएगा सेवनटीन थाउजेंड सिक्स नाइन नाइन यानी कि सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ में ये फ़ोन आप लोग ख़रीद सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट करें और ए सीरीज़ का अगर फ़ोन लेना है तो इस फ़ोन को आप लोग देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ।